नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में जानेंगे आप अपने digestive system को हेल्दी और स्वस्थ कैसे रख सकते हैं। इससे पहले हम बात करेंगे digestive system गंदा या ख़राब क्यों होता है। जैसे कि हमारे पेट में खाना पचाने के लिए कई प्रकार के रसायन और बैक्टीरिया मौजूद होते हैं। ये रसायन और बैक्टीरिया खाने को छोटे-छोटे भाग में तोड़ते हैं और उसे पचाने में मदद करते हैं। जब ये खाना पचाने की प्रक्रिया चलती है तो कई तरह के अवशेष और वेस्ट मटेरियल्स बनते हैं जो हमारे सिस्टम में छोड़ जाते हैं। इसके अलावा हमारे खाने में कई बार कचरा और अशुद्धियाँ भी होती है जो हमारे digestive system को अंदर चले जाते हैं। ये कचरा हमारे शरीर के लिए हानिकारक होता है और जब ये हमारा digestive system में चला जाता है तो वहाँ गंदगी भी फैल जाती है। हमारे खाने में मौजूद केमिकल्स, परिरक्षक और योजक भी हमारे digestive system को गंदा कर सकता है। इन सब चीज़ों का सेवन हमारे शरीर के लिए अच्छा नहीं होता है। इससे गंदगी और टॉक्सिन बढ़ जाती है। जैसे कि मैंने एक सरल शब्द में एक्सप्लेन किया कि digestive system गंदी क्यों हो जाती है। अब हम बात करेंगे digestive system को साफ और स्वस्थ कैसे रख सकते हैं। Digestive system को साफ रखने के लिए कुछ आसान और प्रभावी उपाय इस वीडियो में बताने जा रहे हैं। Digestive system को स्वस्थ रखने के लिए हमें पौष्टिक भोजन करनी चाहिए। वैसा भोजन जिसमें फाइबर की मात्रा अधिक हो, क्योंकि फाइबर हमारे पाचन तंत्र को मजबूत और स्वस्थ बनाती है। इसलिए हमें ज़्यादातर फलों और सब्जियों का इस्तेमाल करना चाहिए। दूसरी बात यह है कि हमें पानी का सही मात्रा में सेवन करना चाहिए। पानी हमारे शरीर में मौजूद टॉक्सिन को बाहर निकालती है और हमारा सिस्टम को लालिमा बनाती है। तीसरी इम्पोर्टेंट बात यह है कि जंक फूड, प्रोसेस्ड फूड और अल्कोहल हमारे digestive system को गंदा और वीक बनाती है। आखिरी में हमें रेगुलर एक्सरसाइज करनी चाहिए जिससे हमारा digestive system इम्प्रूव होता है और सिस्टम को साफ रखने में मदद मिलती है। आपको अपने digestive system का ख्याल रखना बहुत ज़रूरी है। स्वस्थ और साफ digestive system हमारे स्वास्थ्य का महत्वपूर्ण हिस्सा है। इसलिए अपने लाइफस्टाइल और खाने पीने की आदतों का सुधार करें और फिट और खुश रहें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो फैमिली दोस्तों के साथ शेयर करें।